हेलो एवरीवन, आज डेट है 26 ऑफ दिसंबर 2021 और The Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस Video में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PSC and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। Video को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि कूनो नेशनल पार्क कहाँ पर सिचुएटेड है। इसको जाकर के सबसे पहले आपको मैप में व्यू करना है और फिर नीचे कमेंट बॉक्स में इसके बारे में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था गोदावरी रिवर से रिलेटेड, तो गोदावरी रिवर से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स हम देख लेते हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। गोदावरी रिवर का ओरिजिन महाराष्ट्र जो स्टेट है वहाँ पर त्र्यंबकेश्वर कुछ हिल्स हैं, वहाँ से ओरिजिन होता है। उसके बाद में तेलंगाना से ये फ्लो होती हुई आंध्र प्रदेश से फ्लो होती है और लास्ट में बे ऑफ बंगाल में अपने वाटर को डिस्चार्ज करती है। कुछ इंपॉर्टेंट इसके ट्रिब्यूटरीज हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब भी UPSC प्रीलिम्स में देख लो या आप अदर एग्जाम में देख लो तो ट्रिब्यूटरीज को लेकर के क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज की अगर हम बात करें तो उनके नेम है Dudhna, Purna, Penganga, Wardha, Wainganga, Indravati and Sabari. Left bank tributaries में पेनगंगा, वृद्धा और वेनगंगा ये तीनों जो रिवर हैं वो मिल करके एक रिवर बनाती है और उसका नाम है प्राणहिता। ये आपको ध्यान में रखना है। तो डायरेक्टली अगर प्राणहिता के बारे में पूछे तो भी आपको पता होना चाहिए कि ये भी गोदावरी की ट्रिब्यूटरीज है। राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की अगर हम बात करें तो प्रवरा, मंजीरा एंड मान्यार ये इंपॉर्टेंट रिवर है ट्रिब्यूटरीज। ओके, अब The Hindu का अगर हम डिस्कशन करें तो सबसे पहले फ्रंट पेज पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने हमारी कंट्री को स्पीच दिया कल और उसमें कुछ इंपॉर्टेंट बात बोली कि अभी हम देख रहे हैं कि कोविड का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन देखने को मिल रहा है, जिसके बारे में बहुत सारी स्टडीज़ भी आ रही हैं, जिसमें ये माना जा रहा है कि वैक्सीनेशन के बाद में भी लोग इससे इन्फेक्टेड हो रहे हैं। तो इसकी वजह से हाँ हमारे आने वाले टाइम में हो सकता है कि कोविड के नए केसेस और ज़्यादा इंक्रीज़ हों, जिसके लिए ये बोला गया है कि बार-बार ये स्टडी हो रही थी कि बूस्टर डोज दी जाई, दी जानी चाहिए या नहीं दी जानी चाहिए, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन का बहुत सारा पार्ट ऐसे हैं जिन्होंने कोविड की दोनों वैक्सीन ले ली, लेकिन उसके बाद में भी ये माना जा रहा है कि वैक्सीनेशन के बाद में भी ओमिक्रॉन वेरिएंट से लोग इन्फेक्टेड हो रहे हैं, जिसके लिए बोला गया है कि India में 2022 में 10 जनवरी से बूस्टर डोज स्टार्ट होगी सीनियर्स के लिए। ये जो बूस्टर डोज दी जाएगी वो डॉक्टर की एडवाइस पर दी जाएगी कि इनको बूस्टर डोज की ज़रूरत है या नहीं है। और जो बच्चे हैं उनके लिए 3 तारीख से 3 जनवरी 2022 से 15 से 18 एज के जो एज ग्रुप वाले जो चिल्ड्रन हैं उनके लिए वैक्सीनेशन प्रोग्राम स्टार्ट कर दिया जाएगा।
तो ये वैक्सीनेशन को लेकर के इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है वो भी वैक्सीनेशन को लेकर के है। हमारे इंडिया में drug controller general of India ने कोवैक्सीन को इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दे दिया है कि छोटे बच्चे जो हैं 12 से और 18 साल के एज के जो बच्चे हैं उनको ये वैक्सीन दी जा सकती है। तो ये इंडिया की सेकंड वैक्सीन बन गई है जिनको टीनेजर्स के लिए क्लियर किया गया है। जो फर्स्ट वैक्सीन थी वो जाइकोव डी थी और ये ZyCoV D 3 dose DNA COVID nineteen vaccine थी जिसको Ahmedabad based Zydus Cadila group के द्वारा बनाया गया था। It is the it the first vaccine in India that could be administered to adults and those aged 12 and above. Okay. Next important news, यहाँ पर जो आर्टिकल है वो अभी हमने देखा कि फार्मर जो लो फार्म लॉज थे उसको लेकर के लगभग 1 ईयर तक प्रोटेस्ट किया फार्मर्स ने। अब ये जो फार्मर्स यूनियन है उन्होंने ये बोला है कि अभी जो पंजाब में पोल होंगे, पंजाब में जो इलेक्शन होंगे उनमें ये पार्टिसिपेशन करेंगी और अपनी तरफ से अपने कैंडिडेट बहुत सारी सीट्स पर उतारेंगी। हालांकि ये जो फार्म प्रोटेस्ट हुआ था, फार्म, फार्मर्स प्रोटेस्ट हुआ था, इसको लीड किया था संयुक्त किसान मोर्चा ने। उन्होंने ये बोला है कि अभी हम किसको सपोर्ट करेंगे, किसको सपोर्ट नहीं करेंगे। उन्होंने अपनी तरफ से कोई भी एक तरीके से क्लैरिफिकेशन नहीं दिया है, लेकिन उन्होंने ये बात बोली है कि आने वाले टाइम में 15 जनवरी को ये डिस्कशन होगा कि गवर्नमेंट अपने प्रोमिसेस के अकॉर्डिंग वर्क कर रही है या नहीं कर रही है, उसके अकॉर्डिंग डिस्कशन होगा, डिसाइड होगा कि आने वाले टाइम में क्या प्रोसीजर अपनाया जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, यहाँ पर जो न्यूज़ है वो हमारा नेबर कंट्री म्यांमार से रिलेटेड है। हमने ये देखा है कि म्यांमार कंट्री में लगभग 1 ईयर से वहाँ पर मिलिट्री रूल चल रहा है और बहुत सारी एट्रोसिटीज़ वहाँ एट्रोसिटीज़ वहाँ पर देखने को मिल रही हैं। एक न्यूज़ सामने आई है कि 30 पीपल को वहाँ पर मार दिया गया और बाद में उनकी बॉडीज़ को डायरेक्टली लाइव जो है उनको जला दिया गया। हालांकि जो वहाँ की मिलिट्री है उनका मानना ये है कि ये कुछ लोग इस तरीके से जो टेररिस्ट ग्रुप है वो इन, अ, म्यांमार में एंटर कर रहे थे और वो उनकी मूवमेंट को कैप्चर करते हुए उनको रोकने की कोशिश की गई, लेकिन वो लोग नहीं रुके, इसलिए उनके ऊपर फायरिंग की गई। लेकिन जो लोकल ह्यूमन राइट्स ग्रुप हैं, मीडिया रिपोर्ट्स हैं, लोकल रेजिडेंट्स हैं, उनका मानना ये है कि वो यहाँ के लोकल पीपल थे और उनके ऊपर एक तरीके से अपनी डोमिनेंस क्रिएट करने के लिए जो म्यांमार में मिलिट्री है उन्होंने ये काम किया है, ये एक्टिविटी की है। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो प्रेजेंट टाइम में म्यांमार, अफगानिस्तान, बहुत सारी कंट्री ऐसे हैं जहां पर काफ़ी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस इंक्रीज हो रहे हैं। इन सभी को अगर हमें कैप्चर करना है तो एक तरीके से इस तरीके की गवर्नमेंट हमें एस्टेब्लिश करने में अदर कंट्रीज़ को, अदर ऑर्गेनाइजेशन को भी इसमें इन्वॉल्वमेंट लेनी चाहिए कि जो भी इशू है उसको सोल्व करने की कोशिश की जाए। Okay, next important news page number 8 पर।
यहाँ पर हमारे इंडिया में एक रूर्बन मिशन चला था और रूर्बन मिशन इसलिए चला था कि रूरल एरियाज़ में अर्बन एरिया जैसी जो फैसिलिटीज़ हैं वो डेवलप हो सके, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो डेवलप हो सके, लोगों को स्किल्ड, स्किल्ड बेस्ड जो काम है वो मिल सके, लोग गांव में रहें लेकिन सुविधाएं इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो अर्बन अर्बन लेवल की एस्टेब्लिश हो सके। इसके लिए ये रूर्बन मिशन चला था और इसमें तेलंगाना जो स्टेट है उसने टॉप किया है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो सेकंड नंबर पर तमिलनाडु और थर्ड नंबर पर गुजरात स्टेट इसमें आया है। ओके, अब ये रूर्बन मिशन क्या है, इसका सबसे इंपॉर्टेंट अगर है इसके प्रोविजन की हम बात करें, the provision of urban infrastructure in rural areas is the main purpose of the rurban mission with Telangana have the highest point due to the outstanding performance of Panchayati Raj and rural development. इससे देखो क्या होता है कि जब आपके गांव में सारी सुविधाएं इंफ्रास्ट्रक्चर आपको अर्बन बेस्ड मिलेगा तो लोगों में जो माइग्रेशन की जो समस्या है ना वो काफ़ी कम होगी। हमें देख रहे हैं कि हमारी जो भी मेगा सिटीज़ हैं वहाँ पर जो एक तरीके से जो बर्डन है वो इतना इंक्रीज़ हो गया है कि एरिया कम है, इसकी वजह से पॉपुलेशन ज़्यादा आ रही है वहाँ पे, क्योंकि लोगों को सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि लाइवलीहुड जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए लोग जो हैं वो सिटी की तरफ ज़्यादा माइग्रेट करते हैं, एजुकेशन के कारण से ज़्यादा माइग्रेशन करते हैं। तो अगर ये सारे इंफ्रास्ट्रक्चर रूरल एरियाज़ में ही डेवलप हो सके, लोगों को अच्छे लाइवलीहुड ऑप्शन मिल सके रूरल एरियाज़ में, लोगों को अच्छी एजुकेशन मिल सके रूरल एरियाज़ में, तो सिटीज़ की तरफ जो माइग्रेशन होता है वो काफ़ी कम होगा, जिसकी वजह से जो कंजस्टेड एनवायरनमेंट डेवलप होता है सिटीज़ में वो काफ़ी कम हो जाएगा। Next important article page number 9 पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने गुरु पूरब जो फेस्टिवल है उसके ऊपर कंट्री को एक तरीके से स्पीच दिया और उन्होंने वर्चुअली कॉन्फ्रेंस के थ्रू गुजरात का जो एक गुरुद्वारा है वहाँ पर लोगों से डायरेक्ट इंटरेक्शन किया। उसमें उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बोले कि सिख कम्युनिटी ने ना सिर्फ हमें इंपॉर्टेंट टीचिंग्स और इम्पोर्टेंट प्रीचिंग्स दी है, इसके अलावा उन्होंने हमें सिखाया है कि किस तरीके से जब कंट्री को आपकी ज़रूरत हो तो आप अपना सेक्रीफाइस भी दीजिए। सिख गुरु, हमें पता है सिख कम्युनिटी में टेंथ सिख गुरु हैं और हर सिख गुरु ने अपने अपने टाइम में जब भी उन्होंने लगा कि बाहर से फॉरेन कुछ अटैकर्स हमारे यहाँ पर आए हैं और हमारे इंडिया की डिग्निटी को, सिक्योरिटी को वो डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, तो उन्होंने हमेशा सेक्रीफाइस देने में कभी भी वो पीछे नहीं रहे। सिख रिलीजन का हमारी कंट्री के लिए क्या क्या कंट्रीब्यूशन है वो हमें सब कुछ पता है। सोसाइटी और स्पिरिचुअलिटी से भी आगे जाकर के उन्होंने सेक्रीफाइस और वैल्यू जो कंट्री के लिए जो वर्क होना चाहिए वो सब कुछ सिख कम्युनिटी ने हमें सिखाया है। यहाँ पर गुरु तेग बहादुर की बात की गई है कि उन्होंने अपने वैल्यूर और सेक्रीफाइस, जब औरंगजेब के खिलाफ में उनके सेक्रीफाइस की ज़रूरत थी तो वो किस तरीके से टेरर और रिलीजियस फैंटिसिज्म के अगेंस्ट वो किस तरीके से लड़े थे, ये सभी पूरी कंट्री को ये सारी बातें पता है। ओके, गुरु नानक के टाइम की भी ये बात की गई है कि किस तरीके से जब फॉरेन रूल्स हमारे यहाँ पर इंडिया पर वर्क कर रहा था, लोगों के मोरल को तोड़ने की कोशिश की जा रही थी, एक्सटर्नल अटैक्स हमारे इंडिया में हो रहे थे, तो किस तरीके से जो हमारे सिख गुरु हैं उन्होंने किस तरीके से हमारी कंट्री को सेव करने की कोशिश की। जो कंट्रीब्यूशन है, the contribution of our gurus is not limited to society and spirituality alone. Rather, if our nation is its consciousness, faith and integrity are safe today, then at its core is the great penance of the Sikh Guru. Similarly, the life of the 10th Guru, Guru Gobind Singh, is also a li- living example of tenacity and sacrifice at every step. जब हमारे इंडिया पर अटैक हो रहे थे नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली के, तो उनको स्टॉप करने के लिए हजारों की संख्या में लोगों ने अपने सेक्रीफाइस किए थे। जलियांवाला बाग मैस्कर की बात की गई है कि जब ब्रिटिशर्स हमारे ऊपर रूल कर रहे थे और किस तरीके से लोगों को कैप्चर करने की कोशिश और अपना डोमिनेंस बनाए रखने की कोशिश कर रहे थे, तो सिख कम्युनिटी के लोगों ने अपना सेक्रीफाइस दिया था और ये माना था कि ब्रिटिशर्स के आगे हम कभी भी नहीं झुकेंगे। तो ये सिख कम्युनिटी का क्या रोल रहा है हमारी कम्युनिटी के लिए, ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है और हमें पता चलता है कि कौन-कौन से अटैकर्स के टाइम में उन्होंने अपने सेक्रीफाइस किए थे। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो अभी एक नया बिल पास हुआ हमारे पार्लियामेंट में और उसमें ये बोला गया कि मैरिज एज को हम 21 करेंगे गर्ल्स के लिए, पहले 18 थी अब इसके लिए 21 करेंगे। तो काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है, लोगों ने इसको अप्रिशिएट भी किया है, लोग, लेकिन कुछ लोग इसका विरोध कर रहे हैं। तो यूपी में जो लाडो पंचायत हैं उन्होंने यूपी पार्टीज को नोटिस दिया है कि अगर आपके कैंडिडेट इस मैरिज एज का विरोध करेंगे तो हम उन लोगों का सहायता नहीं करेंगे, उन लोगों को अपना वोट नहीं देंगे। ये लाजो, लाडो पंचायत क्या है? ये है सुनील जगलान। उन्होंने स्टार्टिंग में एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया था और उन्होंने ये बोला कि खाप पंचायत जो होती है, स्पेसिफिक अगर हम देखें तो हरियाणा वाले रीजन में, यूपी वाले रीजन में, तो उन्होंने ये बोला कि गर्ल्स का, वीमेन का पार्टिसिपेशन होना चाहिए। जब ये नहीं हुआ तो उन्होंने कुछ लाडो पंचायत बनाई जिसमें क्या होता है कि जो गर्ल्स हैं वो अपना रिप्रेजेंटेटिव करती हैं, अपना जो हेड है उसको चुनती हैं और अपनी बातों को उसके थ्रू रखने की कोशिश की जाती है। तो इन्होंने मतलब जो यूथ है वो इनसे जुड़ा हुआ है और यूथ जो है वो काफ़ी इलेक्शन का जो एक तरीके से सब कुछ चेंज कर सकता है। इसी के बेसिस पर ये बात रखी गई है कि अगर आप मैरिज एज को 18 पर ही रखने की बात करेंगे तो हम आपका साथ नहीं देंगे। अच्छा इनिशिएटिव है, अगर गर्ल्स का इस तरीके से इंक्लूजन होता है, पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स पार्टी को अगर ये लगता है कि यूथ जो है वो अगेंस्ट है, तो बहुत सारे ऐसे अमेंडमेंट देखने को हमें मिलेंगे जिनका काफ़ी ज़्यादा आने वाले टाइम में बहुत शानदार इफेक्ट देखने को मिलेगा। Next important article page number 11 पर।
यहाँ पर सबसे पहले जो न्यूज़ है वो माइग्रेटरी बर्ड्स को लेकर के है। उड़ीसा में जो चिलिका लेक है वहाँ पर कुछ माइग्रेटरी बर्ड्स डेड पाए गए हैं। इसके लेकर के जो स्टेट स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उन्होंने ये बोला है कि हो सकता है पोचिंग के पोचिंग का इंसिडेंट हो, लोग मार भी देते हैं माइग्रेटरी बर्ड्स को। इसके अलावा हो सकता है कि बर्ड फ्लू के केसेज की वजह से इनकी डेथ हुई हो। तो ये अभी देखो डिस्कशन होगा, लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है चिलिका लेक। चिलिका लेक का आप मैप देखिए सबसे पहले तो ये हमारा उड़ीसा स्टेट है और यहाँ पर उड़ीसा का जो कोस्टल एरिया है वहाँ पर एक लेगून के रूप में चिलिका लेक सिचुएटेड है। चिलिका लेक के बारे में अगर हम कुछ बेसिक फैक्ट्स देखें तो ये हमारे प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो जाता है और माइग्रेटरी बर्ड से कनेक्ट, कनेक्टिविटी दे करके मेंस में भी यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हिस्टोरिकल एविडेंस की अगर हम बात करें तो अलग-अलग स्टडीज में अलग-अलग इसके ओरिजिन के बारे में अलग-अलग बात आई है। चिलिका जो लेक है वो एशिया की largest and world second largest lagoon है। It is the largest wintering ground for migratory birds on the Indian subcontinent and is home to a number of threatened species of plants and animals. ठीक है, 1981 में रामसर कन्वेंशन के अंडर India की जो फर्स्ट वेटलैंड साइट थी जिसको इसके तहत डेजिग्नेटेड दिया गया था। तो ये हमें पता रखना है। एक यहाँ पर, यहाँ देखो कालिंजई, कालिंजई टेम्पल है जो चिलिका लेक में जो एक आइलैंड है वहाँ पर ये सिचुएटेड है। तो ये चिलिका लेक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिसको लेकर के हमारे प्रीलिम्स में यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है। ऐसा बोला जाता है कि महानदी जो रिवर है वो यहाँ से फ्लो होती थी और उसकी वजह से ही एक ब्रैकिस वाटर यहाँ पर डेवलप हुआ और बाद में जाकर के जो ब्रैकिस वाटर है वो चिलिका लेक के रूप में फेमस हुआ। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर कश्मीरी जो पीपल हैं उन्होंने हमारे हॉर्टिकल्चर एक्सपर्ट्स को, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर्स को कुछ रिटर्न लेटर उन्होंने लिखा है कि वैली में, हमारे कश्मीर वैली में जो एप्पल डीलर्स हैं उनको कुछ परेशानी हो रही है। उनका ये मानना है कि प्रेजेंट टाइम में ईरान से जो हम कीवीज़ मंगा रहे हैं, इसके अलावा एप्पल भी वहाँ से हम इंपोर्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही है। परेशानी होने का क्या कारण है कि उनकी वजह से कुछ पेस्ट, कुछ कीट जो हैं वो हमारे India में आ गए हैं, जिसकी वजह से हमारी ये जो क्रॉप है उसको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। इसके लिए उन्होंने बोला है कि जो भी फ्रूट्स वहाँ से मंगवाए जा रहे हैं उनके बारे में अच्छे से डिस्कशन हो, अच्छे से उनके बारे में जांच की जाए, नहीं तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में जो पेस्ट वहाँ से यहाँ हमारे India में आ रहे हैं उसकी वजह से एप्पल और पियर्स की जो क्रॉप है वो आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा उसको नुकसान उठाना पड़े।
ठीक, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, यहाँ पर एक स्टडी, एक रिसर्च सामने आया है जिसमें ये बोला गया है कि देखो प्रेजेंट टाइम में डिस्कशन हो रहा है मैरिज एज 21 करने को लेकर के कि 18 से इंक्रीज करके 21 कर दो, लेकिन इस स्टडी में एक बात सामने आई है कि जननी सुरक्षा योजना हम इसलिए हमने स्टार्ट की थी कि जो इंस्टीट्यूशनल बेस्ड डिलीवरी है वो ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज हो, जिसकी वजह से जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है वो डिक्रीज हो और जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है वो डिक्रीज हो। इन सारे पॉइंट्स के ऊपर वर्क करने के लिए जननी सुरक्षा योजना को स्टार्ट किया गया था। लेकिन इसमें ये बोला गया है कि कुछ स्टेट्स को यहाँ पर कवर किया गया है इस स्टडी में, जिसमें बोला गया है कि देखो उड़ीसा, छत्तीसगढ़ ये स्टेट जो है ये अपने आप को लीड कर रहे हैं, ओके, और कुछ स्टेट जो हैं वो अपने आप को वहाँ पर वो काफ़ी कम ज़्यादा इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी देखने को मिलता है, जिसमें झारखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार हैं, जिसमें 50% से भी लो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी देखने को मिला है। इस आर्टिकल में एक बात बोली गई है कि आप मैरिज एज को इंक्रीज कर रहे हो 21। हमने पहले भी देखा है कि जब 18 एज थी तब भी, अभी नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के डाटा आए हैं, उसमें माना गया है कि 23% गर्ल्स ऐसी हैं जिनकी शादी अर्ली, अर्ली 18 एज में ही हो गई थी। तो देखो अगर आप मैरिज एज इंक्रीज कर दोगे और लोगों में अगर अवेयरनेस क्रिएट नहीं करोगे तो इसके रिजल्ट जो है वो ज़्यादा सही नहीं आएंगे। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि poverty, education and exposure to a community health worker are more important than age at marriage in determining whether a mother will be able to have a safe birth in a medical facility according to a first of its kind study on utilization of institutional delivery in the country. इस रिसर्च में यही सामने आया है कि जहाँ पर गर्ल्स में, जहाँ पर वीमेन में एजुकेशन देखने को मिला है, वहाँ पर रिजल्ट बहुत शानदार रहे हैं। तो आपको सिर्फ इतना करना है कि एजुकेशन का लेवल इंक्रीज़ करना है, लोगों में पॉवर्टी का लेवल है वो कम करना है, और जब गर्ल्स में अवेयरनेस रहेगी, वीमेन में अवेयरनेस रहेगी तो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी भी इंक्रीज़ होगी और जो मैरिज एज है वो भी इंक्रीज़ होगी। इसके अलावा और ज़्यादा जो हम देखें पॉपुलेशन कंट्रोल, बर्थ कंट्रोल, ये सारे प्रोविज़न के ऊपर गर्ल्स वीमेन जो है वो ईजीली वर्क कर पाएगी। मतलब एजुकेशन इज़ इम्पोर्टेंट की। अब अगर आप हर चीज़ को अमेंड करना चाहते हो, चेंज करना चाहते हो, तो सबसे पहले आप लोगों में, गर्ल्स में, वीमेन में, सोसाइटी में आपको अवेयरनेस बहुत ज़्यादा क्रिएट करने की ज़रूरत है। Next important article page number 12 foreign page पर। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो एक टेलीस्कोप लॉन्च किया गया है। ये जो टेलीस्कोप है वो फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया है। फ्रेंच गुयाना की पहले आप लोकेशन देख लीजिए, जो हमारा साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है उसके यहाँ पर अटलांटिक ओशन वाला जो रीजन है यहाँ पर सिचुएटेड है फ्रेंच गुयाना। और ठीक है, या ब्राज़ील से अपनी बॉर्डर शेयर करता है फ्रेंच गुयाना। और ये जो है फ्रेंच गुयाना यहाँ पर फ्रांस, फ्रांस की टेरिटरी है, फ्रांस की कॉलोनी है, ये आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ से लॉन्च किया गया है इस टेलीस्कोप को। 1990 में भी यूएसए ने इसी तरीके का एक टेलीस्कोप लॉन्च किया था, लेकिन कुछ समय पहले उस टेलीस्कोप ने वर्क करना बंद कर दिया, जिसकी वजह से नया एक टेलीस्कोप और ज़्यादा मोर इंटेंसिटी के साथ में, मोर अच्छी हर, हर टेक्नोलॉजी और हाई लेवल की यूज़ करके इस टेलीस्कोप को लॉन्च किया गया है, ताकि इसमें हमारी किस तरीके से यूनिवर्स का ओरिजिन हुआ, हो सकता है इसके बारे में भी बहुत सारे पॉइंट्स सामने आए। World's most powerful space telescope expected to reach destination in a month. एक महीने में वो अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचेगा, ऐसा रिसर्च में या ऐसी स्टडी में सामने आया है। ओके, ये जो नाम है टेलीस्कोप का, ये आपको ध्यान में रखना है, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। हमारे प्रीलिम्स में साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट इंपोर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर देखिए, देखो ये जो आर्टिकल है वो यूक्रेन और रशिया जो कन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है उसको लेकर के है। यूक्रेन का जो झुकाव है, इन्फ्लुएंस जो है वो यूएस की तरफ होता जा रहा है और रशिया अपने यहाँ पर कुछ राइट्स ग्रुप को एक तरीके से बंद करने की उन्होंने कोशिश की है। उनका ये मानना है कि बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको गलत तरीके से पेश किया जाता है। यहाँ पर चाइना ने जिंजियांग रीजन, जहाँ पर एक बड़ी प्रॉब्लम चल रही थी कि वहाँ पर, उम, जो ह्यूमन राइट्स हैं उनको सेव नहीं कर पा रहा चाइना, तो वहाँ पर जो भी उनका रिप्रेजेंटेटिव था उसको चेंज किया गया है और चाइना ने अपने नए रिप्रेजेंटेटिव को यहाँ पर अपॉइंट किया है, ताकि जो भी प्रेजेंट टाइम में उइगुर जो क्रैकडाउन देखने को मिल रहा है, यूएस ने ब्लेम किया है कि आपके यहाँ पर जो राइट्स हैं, ह्यूमन राइट्स हैं, उनको आप सेव नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको मेंटेन करने के लिए चाइना अपनी तरफ से ये कोशिश कर रहा है। Next important article science page पर, यहाँ पर देखो कुछ पॉइंट्स पर डिस्कशन किया गया है। एक तो बूस्टर डोज के लिए बताया गया है कि हम बूस्टर डोज का वेट क्यों कर रहे हैं। प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो लोगों की इम्यूनिटी को ध्यान में रखते हुए हम ये मान रहे हैं कि कोविड का नया वैक्सीन जो सॉरी नया वेरिएंट जो है वो इफेक्ट कर रहा है, तो क्यों ना बूस्टर डोज के ऊपर अपने आप को क्या किया जाए, चेंज किया जाए। यहाँ पर एक डिजीज़ के बारे में बताया गया है और उस डिजीज़ का नाम है डिमेंशिया। डिमेंशिया का मतलब ये होता है कि आपका जो माइंड है वो बहुत सारी चीज़ों को याद रखने से रुक जाता है। Dementia is a group of symptoms that affect that affect memory and thinking and interfere with daily life. बहुत सारी पॉइंट्स हुए आपकी जो भूलने की बीमारी हो जाती है। तो इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि आप म्यूज़िक को यूज़ करते हुए अपने इस बीमारी को, अपनी इस डिजीज़ को, डिमेंशिया जो डिजीज़ है इसको आप ठीक कर सकते हो। अपने ब्रेन को, जो अपने का जो ब्रेन एरियाज़ है उसके वेरियस पार्ट्स को आप एक्टिवेट कर सकते हो म्यूज़िक का यूज़ करते हुए।
Next important article F A Q page 14 page पर। इस आर्टिकल पर सबसे इम्पोर्टेंट जो आर्टिकल आया है वो अफगानिस्तान को लेकर के आया है। अभी हम बार-बार एक वर्ड सुन रहे हैं कि अफगानिस्तान में ह्यूमैनिटेरियन डिजास्टर देखने को मिल रहा है। मतलब क्या होता है ह्यूमैनिटेरियन डिजास्टर का? सबसे पहले तो हम देखें कि 2021 में हमने ये देखा कि 20 साल से अफगानिस्तान वाले एरिया पर जो यूएस है उसकी आर्मी डिप्लॉय थी और यहाँ पर वर्क की जा रही थी, यहाँ पर गवर्नमेंट इलेक्ट हो रही थी और जो आर्मी है यूएस की आर्मी वो भी यहाँ पर सिक्योरिटी को मेंटेन किए हुए थी। लेकिन अगस्त का मंथ जैसे ही आता है 2021 में हमने देखा कि तालिबान ने लगभग इस एरिया को अपने अंडर कैप्चर कर लिया, क्योंकि यूएस की आर्मी जैसे ही वापस यहाँ से रिटर्न होने लगी तालिबान ने कंप्लीट एरिया को अपने अंडर कैप्चर कर लिया है। तो दोबारा से 1996 से 2001 तक तालिबान का यहाँ पर रूल रहा। उसके बाद में यूएस ने अपनी आर्मी का यूज़ करते हुए यहाँ पर गवर्नमेंट एस्टेब्लिश की थी और तालिबान को यहाँ से पावर से अलग किया था। अब दोबारा से तालिबान यहाँ पर आ गया है तो कुछ प्रॉब्लम्स हो गई हैं। प्रॉब्लम्स होने का कारण ये है कि जैसे ही तालिबान आया बहुत सारे यूएस के सॉरी अफगानिस्तान के जो, अम, अकाउंट्स थे उनको फ्रीज कर दिया गया। देखो अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट थी उसका जो बजट था वो इंटरनेशनल डेवलपमेंट असिस्टेंस के थ्रू चलता था। 80% जो मनी है वो वहीं से आता था। लेकिन जैसे ही तालिबान ने कैप्चर किया काबुल को 15 अगस्त को, तो गवर्नमेंट एड जो भी मिल रही थी, जो भी डोनर्स थे, उन्होंने सस्पेंड कर दिया, उन्होंने अपना एड और असिस्टेंस देना बंद कर दिया। यूएस ने 9.5 बिलियन डॉलर का जो उनका अकाउंट है अफगान सेंट्रल बैंक एसेट्स को, उसको ये मेनली जो एसेट्स हैं वो New York Fed and American financial institution में सेव है, वहाँ पर इनको फ्रीज कर दिया गया। The Taliban remain on the US Treasury Department sanction list, मतलब बहुत सारे पॉइंट्स के ऊपर उनको क्या कर दिया गया है, तालिबान को मीन्स अफगानिस्तान को एक तरीके से बैन किया गया है। According to the UN World Food Programme, the situation could become the world most humanitarian crisis. UN की जो एजेंसीज हैं उनका ये मानना है कि प्रेजेंट टाइम में जितने लोग यहाँ पर हैं उनमें से 23 मिलियन जो लोग हैं वो एक्यूट फूड शॉर्टेज को फेस कर रहे हैं। यूएस, यूरोपियन नेशन, इंडिया ये यहाँ पर हालांकि ह्यूमैनिटेरियन एड जो है वो भेज रहे हैं, लेकिन इससे कुछ नहीं होता। कारण ये है कि अफगानिस्तान एक लैंडलॉक कंट्री है और लैंडलॉक कंट्री तक आपको अगर कोई सामान, कोई भी मटेरियल्स भेजना है, सेंड करना है, तो आप क्या कर सकते हो, या तो एयरवे का यूज़ करो, लेकिन प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर अफगानिस्तान में जो एयरवेज जो है वो बंद कर रखे हैं, उनके ऊपर बैन लगा रखा है। इसके अलावा हम यूज़ कर रहे हैं लैंड एरिया का। लैंड एरिया का यूज़ करने के लिए आपको पाकिस्तान, ईरान या सेंट्रल एशिया, इनका यूज़ करते हुए आप यहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस भेज सकते हो। प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो अगर देखो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने 22 दिसंबर को एक, एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है जिसमें बोला गया है कि अफगानिस्तान को ह्यूमैनिटेरियन एड दी जानी चाहिए। इंटरनेशनल सैंक्शंस जो तालिबान के ऊपर लगा हुआ है, हालांकि वो लगा रहेगा, क्योंकि देखो बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर डिस्कशन किया गया था तालिबान के साथ में, और तालिबान जब तक उनके ऊपर एग्री नहीं होगा तब तक अगर उनको पावर दी जाती है तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में बहुत सारे कंट्रीज़ को इसके साइड इफेक्ट देखने को मिले। तालिबान कैसे रूल कर रहा है प्रेजेंट टाइम में हम देखें, वैसे तालिबान ने जब रूल, रूल्स एंड रेगुलेशन में जब तालिबान आया था तो उन्होंने ये बोला था कि लास्ट ही टाइम जब हमारा जो रूल रहा था उसके डिफरेंट इस बार हमारा ड्यूरिंग टाइम रहेगा और कुछ अलग करेंगे। मतलब जो भी राइट्स को, ह्यूमन राइट्स मान लीजिए, गर्ल्स के राइट्स मान लीजिए, वीमेन राइट्स मान लीजिए, इन सबको हम सिक्योर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन अभी ऐसा प्रेजेंट टाइम में कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है। अब देखो तालिबान की अगर हम रिकॉग्निशन की बात करें तो किसी भी कंट्री ने अभी तालिबान को रिकॉग्निशन नहीं दिया है कि वो एज ए गवर्नमेंट यहाँ पर सिचुएटेड है। बहुत सारे countries, Pakistan, China, Russia, Central Asian जो कंट्रीज़ हैं वो कोशिश कर रहे हैं तालिबान के साथ में, काबुल के साथ में डिप्लोमेटिक जो उनके मिले मिशन है उनको रेगुलर किए हुए हैं। चाइना का जो फॉरेन मिनिस्टर है उन्होंने डायरेक्ट डिस्कशन किया तालिबान के साथ में। इसके अलावा पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में ये बात बताई कि सिर्फ और सिर्फ यही तरीका है अफगानिस्तान को स्ट्रेंथन करने का कि प्रेजेंट टाइम में जो वहाँ पर गवर्नमेंट है, मतलब तालिबान जो गवर्नमेंट है उसको स्ट्रेंथन किया जाए और उसको स्टेबलाइज किया जाए। कतर जो कंट्री है उन्होंने तालिबान और यूएस की जो टॉक्स है उसको होस्ट किया और इसके अलावा बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं वो यहाँ पर डिस्कशन कर रही हैं कि तालिबान के साथ में डिस्कशन किया जा सके और तालिबान जो कंट्री है, तालिबान जो गवर्नमेंट है उसको बहुत सारे पॉइंट्स रूल्स एंड रेगुलेशंस के ऊपर बेसिस बनाया जा सके कि इन पॉइंट्स के ऊपर आप एग्री होइए, हम अपनी तरफ से इन पॉइंट्स को रखेंगे। तो ये बात की जा रही है कि तालिबान किस तरीके से अस्तित्व में आया, किस तरीके से जो रीजनल कंट्रीज़ है वो यहाँ पर वर्क कर रही हैं कि तालिबान जो है उसकी वजह से प्रॉब्लम क्रिएट ना हो और यहाँ के जो लोग हैं उनको सभी एड एंड असिस्टेंस दी जा सके। लेकिन अब देखो प्रेजेंट टाइम में हम इशू देखें कि तालिबान जो है वो भी कई फैक्टर्स, कई ग्रुप्स में बटा हुआ है। कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं जो बिल्कुल एक्सट्रीम है, लेकिन कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं जो प्रेजेंट टाइम में हम देखें तो काफ़ी मॉडरेट लेवल के हैं। लेकिन उनमें अगर एक तरीके से कोऑर्डिनेशन नहीं बन पाया तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में जो एक ग्रुप्स हैं इनके बीच में ही अफगानिस्तान में वॉर देखने को मिले। जैसे कि जो हमारा इसका जो नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पर एक वैली, पंजशीर वैली, वहाँ पर हमने देखा भी था कि काफ़ी प्रोटेस्ट हुआ था। वो लोग ये चाहते हैं कि जो तालिबान है प्रेजेंट टाइम जो ग्रुप यहाँ पर रूल कर रहा है वो ना करे, और वो लोग जो प्रोटेस्ट कर रहे थे जिन्होंने एक तरीके से अटैक किया था, और हमने ये भी देखा है कि जब से तालिबान आया है अफगानिस्तान में बहुत सारे इस तरीके के अटैक देखने को मिल रहे हैं, बम ब्लास्ट वहाँ पर हो रहे हैं। तो उसका मेजर रीज़न यही है कि जो अदर ग्रुप हैं वो यहाँ पर स्टेबिलिटी को डाइल्यूट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो कन्फ्लिक्ट है इन ग्रुप्स में, ये भी आने वाले टाइम में एक मेजर प्रॉब्लम हो सकती है। तो जब भी कंट्री, अदर कंट्रीज जो मिलकर के डिस्कशन कर रही हैं वो ना सिर्फ प्रेजेंट टाइम में जो गवर्नमेंट है अफगानिस्तान में उसको स्टेबलाइज करने की कोशिश करे, बल्कि जो अदर ग्रुप्स हैं उनके साथ भी नेगोशिएशंस हों कि इसकी वजह से अफगानिस्तान को आने वाले टाइम में प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो कोविड को लेकर के है। इसमें बताया गया है कि इंडिया किस तरीके से रिस्पॉन्ड कर रहा है कोविड के जो नए वेरिएंट्स हैं उसको लेकर के। अभी हमने स्टार्टिंग में भी देखा कि हमारे यहाँ पर जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है वो बूस्टर डोज के ऊपर हम शिफ्ट हो रहे हैं। जो हमारे बच्चे हैं उनको लेकर के वैक्सीनेशन प्रोग्राम हम स्टार्ट करेंगे। और इंफ्रास्ट्रक्चर की बात भी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बताई कि हमारे यहाँ पर जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको काफ़ी ज़्यादा डेवलप कर लिया गया है। ओके, जो हॉस्पिटल्स हैं उनमें बेड की अवेलेबिलिटी को इंक्रीज़ कर दिया गया है। इसके अलावा ऑक्सीजन की काफ़ी ज़्यादा कमी देखने को मिली सेकेंड वेव के दौरान। हालांकि गवर्नमेंट की तरफ से लास्ट में स्टेटमेंट ये आया था कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से किसी की डेथ नहीं हुई, लेकिन हमने बहुत सारे ऐसे डाटा देखे, बहुत सारे ऐसे स्टडीज़ देखी जिसमें ये डाटा सामने आए थे कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से कोविड की जो सेकेंड वेव है इसने बहुत ज़्यादा इफेक्ट किया था। तो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हमने बहुत ज़्यादा डेवलप कर लिया है। यहाँ पर आर्टिकल जो है वो इकोनॉमी को लेकर के है। हमने ये देखा कि कोविड के टाइम में जो हमारी इकोनॉमी है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुई, हर सेक्टर को इफेक्ट देखने को मिला। अब यहाँ पर दोबारा से जो हमारी इकोनॉमी है वो बूस्टअप हो रही है, वो अपना जो पहले का जो ट्रेंड था उसके ऊपर वापस आ रही है। लेकिन प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो कोविड का जो नया वेरिएंट है जिसकी वजह से हो सकता है कि जिस मोमेंटम को हम गेन करने की कोशिश कर रहे हैं उसमें कुछ हर्डल्स दोबारा से क्रिएट हो। तो ये हमारा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। इसमें बोला गया है कि देखो सस्टेन ग्रोथ जो है, मतलब हमारी जो रेगुलरिटी है, हमारी जीडीपी रेगुलर बन रही है, हमारी इकोनॉमी में बूस्टअप रेगुलर रहे, उसके लिए गवर्नमेंट जो है वो अपनी तरफ से कुछ इनिशिएटिव करे, कुछ इंसेंटिव लोगों को दे, लोगों की जो इनकम है, जो लाइवलीहुड्स है, जो डाइल्यूट हो गई है, उनको दोबारा से प्रोग्रेस करने की कोशिश करे, अप करने की कोशिश करे। तो गवर्नमेंट को अपनी तरफ से काफ़ी इनपुट्स इसमें देने होंगे जिससे हमारी जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है वो रेगुलर बनी रहेगी। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। Okay, thank you.